पैंसन धारकों के लिए एक बार फिर से बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं अगर आप भी पैंसन धारक हैं तो इस वीडियो को आप जरूर पोच करेगा दोस्तों आपकी जानकारे के लिए बता दें कि अब की बार पैंसन धारकों को बड़ा जटका लगने जा रहा है जी हां दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सभी पैंसन धारक अपनी पैंसन को लेकर इंतिजार कर रहे हैं कि उनकी पैंसन कब आईगी लेकिन आपकी बार काफी ऐसे व्यक्ति होंगे जिनकी पैंसन नहीं आपाएगी जिनकी पैंसन को सरकार दुवारा रोख ले जाएगा तो दोस्तों यह पैंसन किन किन पैंसन धारकों की नहीं आने वाली है हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं साथी साथ दोस्तों आपको यह भी बताए जाएगा कि आप आने वाली पैंसन को कैसे प्राप्त कर सकते हैं वह कौन से कारण हैं जिनको आप सुधार सकते हैं सही कर सकते हैं जी हां दोस्तों हम आपको संपुर्ण जानकर देने वाले हैं क्या आको कैर कारिया करना होगा, कैसे आप अपनी पैंसन को पराप्त कर सकते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे हमारा निविधन हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक कर देजिए शेर करेगा चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो सभी पैंसन धारकों के लिए बूरी खबर जारी हो चुकी है आपके जानकारी के लिए बता दें कि पैंसन योजना में अक्सर बदलाव होते रहते हैं यह आप सभी भी दोस्तो जानते होंगे जिस प्रकार से दोस्तो नए नियम में बदलाव होता है कई बार नए नियम भी लागू किये जाते हैं दोस्तो उन्ही नियमों के मुताबिक अब की बार जो आने वाली पैंसन हैं काफी व्यक्ति वन्चित उन पैंसन से रह सकते हैं अब दोस्तो यहां पर वे है क्या कारण है उसके बारे में बताएंगे क्या आपको कारे करना है उसके बारे में भी हम आपको यहां पर जानकारी देने जा रही है दोस्तो आपको बता दें कि चाहे आप किसी भी जिले के रहने वाले हैं, किसी भी राज्य के रहने वाले हैं यह कारिये सभी पैंसन धारको को करना अनिवारिये है चाहे आपकी pension दोस्तो वर्दवस्ता हो, दिव्यांग हो या फिर आपकी pension विध्वा pension हो सभी pension धारकों को यह कारिय करने है दोस्तो यह कारिय करने के बाद हम आपको इस वीडियों बताएंगे यह कारिया करने के बाद आपको समय से पहले पता चल जाएगा कि आपकी पैंसन कब आने वाली है और किन-किन वैक्ति को पैंसन दे जाएगी दोस्तो जो वैक्ति है कारिया नहीं करेंगे तो उनकी जो पैंसन है वह सरकार द्वारा रोक ली जाएगी हाला कि इसके लिए दोस्तों पहले भी सरकार ने नोटिफीकेशन जारे किया है लेकिन सभी वैक्तियों ने दोस्तों यह कारिये नहीं किया है कुछी वैक्ति यह कारिये कर पाएं है चलिए आगे बात करते हैं और आपको बताते हैं किया कारिये करना है दोस्तों आपकी जानकर के लिए बता दें कुछ दिनों पहले सरकार ने नए नियम लागू किये थे जिसके अंतरगत सभी पैंसन धारकों को EKYC करना अनिवारिय कर दिया था लेकिन दोस्तों यहाँ पर सभी वेक्स्तियों ने अपनी पैंसन की KYC नहीं कराई है अभी वी अगर उत्तरप्रदेश की बात करें तो दोस्तों उत्तरप्रदेश में 50,000 से भी अधिक ऐसे पैंसन धारक हैं जिन्होंने KYC नहीं कराया है दोस्तों एक कारिय होर आपको कराना है जो अत्ती महत्पून है और चाहे आपकी जो भी पैंसन है वे भी आप सभी को कराना है सभी राज्य निवासियों को सभी जिले में आपकी सभी जिले में रहते हैं आपको वह कारिय कराना अनिवारी है सबसे पहले जो कारिय है वह हम आपको बताया है कि आपको यहाँ पर KYC कराना नहीं वारे है देखिए जिन पैंसन धारकों ने अपनी पैंसन की KYC करा ली है उनको दोबारे से KYC कराने की अवशक्ता नहीं होगी ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको करिये है कि KYC जरूर कराईएगा और दोस्तों आप खुदा चाहेंगे कि काफी ऐसे व्यक्ति हैं जिनको सरकार रोकने के लिए यानके उनके च्छानबिन करने के लिए यह नियम लागू किया है और दोस्तों आपकी KYC के अनुसार यानके आपके आधारकार के अनुसार ही पैंसन धारकों को जाचा जा रहा है क्योंकि दोस्तों पैंसन ट्रांसपर करने से पहले सरकार द्वारा सभी पैंसन धारकों की पैंसन को जाचा जाता है चाहिए वे कोई भी पैंसन धारख हूँ, जिसमें पता चल सकता है कि कोन व्यक्ति पातर है और कोन व्यक्ति एपातर है, जो व्यक्ति एपातर होते हैं, उनकी पैंसन को रोक दिया जाता है, और जो पातर व्यक्ति होते हैं, जो सही व्यक्ति होते हैं, पैंसन धारख होते हैं उनकी pension को सरकार द्वारा transfer कर दे जाता है दोस्तों अगर उतर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर जो pension है वे 3,000 रुपे pension सरकार के तरफ से दे जाती है लेकिन यहाँ पर एक खुश खबरी भी है अगर हम आपको दें तो दोस्तों यहाँ पर 500 रुपे और बढ़ोतरी होने की चर्चा की जा रही है यानिके pension में अगर 500 रुपे की बढ़ोतरी हो जाती है तो दोस्तों pension धर्गों को बढ़कर pension मिलेगी हाला कि आने वाली जो pension आपको मिलने वाली है वह तीन हजार रुपे ही आपको मिल पाएगी। वहीं दोस्तो सभी पैंसन धारकों को यहां पर यह कार्य करना अनिवारिय हैं। अब बात करते हैं उन पैंसन धारकों की जिहोंने अपनी पैंसन से मोबाइल नमबर लिंक नहीं कराया है। दोस्तो अगर आप मोबाइल नमबर को लिंक करा लेते हैं तो दोस्तो आपको पहले ही पता चल जाएगा कि आपकी एकाउंट में आपकी पैंसन कवाएगी या फिर आपकी पैंसन आपके एकाउंट में आई है या नहीं आई है। साथी साथ दोस्तो आपको यह भी पता चल प सकते हैं आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा अगर दोस्तों आपने अभी तक अपनी पैंचन नहीं बनवाई तो आप जल से जल पैंचन बनवा लिजए गा अगर आप बुजुर्ग है तो दोस्तों आपका यहां पर आयू परमानपत्र चाहिए होगा अगर कोई दिव्यांग व्यक्ति है तो यहां पर दिव्यांग सर्टिफिकेट होना चाहिए दोस्तों अगर दिव्यांग सर्टिफिकेट की बात करें तो 40% का आपका दिव्यांग सर्टिफि यह होगा अब दोस्तों यह सभी दस्तविज आपके पास होई चाहिए और साथी आपका जो आयप पर्मान पत्र है अगर आप ग्रामिट छेत्र से हैं तो 40,080 रुपे का आपका आयप पर्मान पत्र होना चाहिए तब ही आप अपने नई पैंसन के लिए अपलाई कर सकते हैं और साथी दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपने पहले ही पैंसन बनवाई हुई है तो आप लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं अगर लिस्ट में आपका नाम होगा तब ही आपको पैंसन मिलेगा अगर लिस्ट में आपका नाम नहीं होगा तो आपकी पैंसन नहीं कर लीजिए शेयर करें जाद से आदा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जुरूर सब्सक्राइब करेगा और पहले अगण को ओल पर आप स्ट्राइब कर लेज़ा तक क्या नोड़े सभी नोटिविएन आप तक कुन से और आप स्क्राप उड़ा सके जले उस् हिंद जा भारत